नमस्ते कैसे हो आप सब आसा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर दीजिए आज हम बात करेंगे कि हर मंतर की एक अपनी सक्ति होती है हर मंतर की एक पावर होती है जिस मंतर को अपन जिस कारीय के लिए ज्यंटिंग करते हैं उसका वो कारी अपना हो जाता है हर मंतर के एक अपनी पावर होती है हर काम के लिए अलग अलग मंतर होता है हर चीज का अलग अलग मंतर होता है ये काम करेंगे ये मंतर बोलना है ये काम करेंगे ये मंतर बोलना है ये काम नहीं हो रहा अपना ये मंतर बोलो काम हो जै तो मंत्रों में बहुत ज़्यादा सकती होती है बहुत ज़्यादा पाउर होता है जिससे अपना कारिय सीद होता है वैसे ही अंकों में भी ज़्यादा सकती होती है बहुत ज़्यादा पाउर होता है जैसे कि अपने से कोई पूछता है कि अपनी बर्थ डेट बताओ तो वो अ कि अपमें पावर और सकती तो आज मैं आपको बताऊंगे एक भूती पावरफूल एंजल नमर जिसकी आप चेंटिंग करोगे जिसको आप लिखोगे तो आपकी जो भी विस्वास है वो पूरी होगी इसको पहली बात या है कि कोई भी मंतर हम जब करते हैं कोई भी मंतर हो को कुछ भी हो कोई भी देवता हो कुछ वो जब भी काम करता है जब अपने को इस चीज पर विश्वास हो तो अंडेड परसेंट विलिव हो कि हाँ यह काम मैं ऐसा करूंगी तो मेरा काम हो गाई होगा यह बगवाल है मैं इनको मानती उगर इनसे मैं कुछ मांगूंगी तो मेरा काम होगा ही होगा, यह मंतर है, यह मंतर इस काम के लिए मैं करूँगी, तो मेरा काम होगा ही होगा, वैसे एंजल नमर होते हैं, तो इन पे आपको पहले विस्वास रखना जरूरी होता है, कि हाँ, मैं यह ऐसे करूँगी, तो मेरा विस करना सबसे पहले आपको करना है कि जो भी खाली कागज आप लोगे उसमें आपको अपनी बिस लिखनी है जैसे कि आपको कार चाहिए तो आप बोलोगे मुझे मेरी कार मिल गई है आपको अपना घर चाहिए तो आप बोल सकते हो कि हाँ मैंने अपना घर खरीद लिया है आपको कोई जोग चाहिए तो आप बोल सकते हो मुझे मेरी जोग मिल गई है आपको जो चीए चीए वो आप परजेंट टेंज में उसको लिखना है आप उसको लिख दो हाँ पर फिर नीचे आपको तीन भार लिखना है थेंक यू इनीवर्स, थेंक यू इनीवर्स, थेंक यू इन्वर्स, थेंक यू इनुवर्स. अगर आप उसके नीचे आपको angel number लिखना है 1176 और उसके नीचे आपको रादे रुखना है. एक बार मैं फिर से रिपीट कर देती हूं उपर उपर आपको लिखना है अपनी जो भी विस है उसको परजेंट टेंस में जो भी आप चाहते हो उसको परजेंट टेंस में लिख देना है उसके नीचे तीन बार Thank You Universe, Thank You Universe, Thank You Universe लिखना है और उसके बाद Angel Number लिखना है 1176 और फिर रादे रादे लिख देना है और ये आपको Blue Pen, Red Pen, Green Pen से ही लिखना है तिनों में से कोई भी एक Pen से लिख सकते हो, आप Black Pen से नहीं लिख सकते हैं और इस मंतर को आप अपने Left Hand में भी लिख सकते हो, 1176 लिख लिए जिए तो जब भी आपकी यहाँ पे नजर पड़ेगी, आपको अपनी भी से आदाएगी तो फिर आप उसको परजेंटेंज में बोल सकते हो, Thank You Universe, Thank You Universe, मुझे वोची वो चीज यहाँ पे आप लिख लोगे तो आपको याद रहेगा और आप इसको repeat कर सकते हो, और जो आपने जो खाली कागज में जो लिखा था, आपनी विश जो लिखी थी, उसको आप या तो अपनी अलमारी में लगा लीजिए, बार बार आपकी दिन में दो तीन बार जह लिखा देजिए, वहीं पे लगा लीजिए, और यहाँ आप 1176 की चेंटिंग भी कर सकते हो, जैसे मंतरों का उपचारन करते हैं, जब आपका मन करें, जब भी तो आप 1176, 1176, 1176, 1176, ऐसे इस मंतर की चेंटिंग भी कर सकते हो, यह एक एंजल नमर है, और लेकिन सबसे बड शर्द इसे एंजल नमर की यहिये है, कि आपको सबी मंतरों की एक पहली सर्थ यही होती है, कि आपको उस पे पुरा विस्वास रखuc रखना होता है, पूरा टेस्ट रखना होता है, की हां मैं ये करूँगी, तो मेरा करूँगा, तो मेरा काम जरूर जरूर होगा, सबसे पहली सरती है यह कि आपको इस एंजल नमर पर विश्वास रखना होगा कि हाँ मैं यह से लिकूंगी तब मेरा काम हो जाएगा और फिर देखें आपके काम फटाफट से कैसे बन जाते हैं तो आप सबी रखेगा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल मिलते हैं नेक्स्ट वीडि झाली